4 मार्च को राजस्थान बारहवीं बोर्ड का इंग्लिश का पेपर हुआ है, जो आज हम आपको सॉल्व करवाएंगे। इंग्लिश का पेपर काफ़ी इजी था राजस्थान बोर्ड ट्वेल्थ का। इंग्लिश कंपलसरी का आज पेपर है, उसका हम सॉल्यूशन बताएंगे। तो पेपर काफ़ी इजी आया है आपका पेपर, जो हमने आपको क्वेश्चंस बताए थे उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें पूछे भी गए हैं। चलिए इस पेपर को देखते हैं किस प्रकार से आपने कौन-कौन से क्वेश्चंस को सही किया और कौन-कौन से क्वेश्चंस गलत किए। इस प्रकार से हम आपको बताएंगे कि कैसा कैसा आपको इसमें पूछा गया था, कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। राइट, सेक्शन ए में आपको पहला पैसेज पूछा गया था, 9 नंबर का ये पैसेज था, इसको पढ़ना था। इसके बाद जहाँ पर ये क्वेश्चंस दिए गए, यहाँ पर टोटल आपको चार क्वेश्चन, छह क्वेश्चन दिए गए, छह क्वेश्चन के आंसर आपको यहाँ से लिखने थे लिखने थे तो पैसेज है वो थोड़ा इजी था, पहली लाइन में ही दूसरे पहले का प्रश्न उत्तर मिल रहा है, इसका लिखना था। और सेकंड में जो पूछा गया यहाँ पर सातवां आठवां, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ क्या ये जो पूछा गया है कि पैसेज विच मीन्स में बताना है इसमें, जैसे कि the layer of air that surround us, यानी कि इसमें क्या बताना है आप, यानी कि हमारे चारों ओर जो एयर की परत होती है उसे हम क्या कहते हैं, एयर की जो परत लगी हुई है उसको हम क्या कहते हैं चारों ओर, उसे हम पर्यावरण कहते हैं, पर्यावरण कहते हैं, उसे हम इंग्लिश में कहते हैं एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर इसका राइट आंसर होगा। मैं से बताना था एटमॉस्फेयर कहाँ पर आया है। देखिए एटमॉस्फेयर जो सेकंड लाइन है पैसेज की, सेकंड लाइन में यहाँ पर लिखा है एटमॉस्फेयर, ये आपको इसमें भरना था, जिसने भी ये भरा है उसका आंसर आपके राइट है। यहाँ पर दूसरा पूछा पूछा था कि शॉर्टेज, शॉर्टेज का मतलब होता है कमी, तो इसके बारे में बताना, शॉर्टेज का सिमिलर वर्ड हो सकता है, तो किस प्रकार से ये होता है। शॉर्टेज का मतलब होता है पैसेज में ढूंढेंगे, यहाँ पर पैसेज में आपको मिल जाएगा। शॉर्टेज का मतलब होता है लेक, लेक यानी कि कमी भी होता है, लेक का मतलब भी कमी होता है और शॉर्टेज का मतलब भी कमी होता है, तो लेक इसका राइट आंसर होगा। जिसने भी लेक भरा है उस वो लेक लिखा है, जिसने भी लेख लिखा है इसका उसका राइट आंसर है ये। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि very small in size, very small in size, तो इसका आपको ये रहा टाइनी, टाइनी इसका राइट आंसर होगा। टाइनी जिसने भी भरा है वो राइट है, यानी कि साइज के अंदर जो छोटी चीज होती है उसे हम टाइनी कहते हैं, तो टी आई एन वाई ये टाइनी इसका राइट आंसर हो जाए। इसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर सेकंड आता है, यानी कि पैसेज दूसरा आता है। दूसरा पैसेज को भी ऐसे पढ़ना था आपको, और यहाँ पर जो क्वेश्चंस दिए गए हैं ये क्वेश्चंस के आंसर आपको यहाँ से लिखने थे। अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन-कौन से ऐसे जो क्वेश्चंस हैं जिसके आंसर क्या होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। फिर इसमें जो प्रश्न पूछे गए इन सभी के आंसर आपको बताने थे। इसमें से जो ये पांचवा क्वेश्चन पूछा गया है कि गुड, गुड का मतलब क्या, पैसेज में ढूंढना था, गुड का मतलब होता है यहाँ पर या ड्यूटी ये लिखना था, ये आपको लिखना था। इसमें ड्यूटी जिसने भी भरा है इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ये आपको भरना था इसमें। फिर नेक्स्ट इसमें पूछा गया था कि लाइफ, लाइफ का अपोजिट वर्ड बताना है। लाइफ का अपोजिट वर्ड क्या होता है, अपोजिट वर्ड होता है डेथ होता है। डेथ आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ये रहा यहाँ पर डेथ मिल जाएगा। लाइफ का अपोजिट वर्ड डेथ होता है, तो डेथ भरना था इसमें। फिर सेक्शन आपके बी आता है, सेक्शन बी में आपको यहाँ पर तीसरा प्रश्न पूछा गया था, नोटिस का क्वेश्चन पूछा गया था, तो नोटिस वाला भी आपको करना था, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम ये तो आपको करने ही थे। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ सेक्शन सी जो ग्रामर वाला क्वेश्चन है इसको आपने किस प्रकार किया है वो मैं आपको बताता हूँ। अभी यहाँ पर सेंटेंस को सही तरीके से करना था। देखिए यहाँ पर Kishore built a new house, title in where यहाँ पर आ रहा है, तो वेयर देखना है इसको।
यानी कि सेंटेंस को ऐसे का ऐसे लिखना था और ही को हटा के वेयर लगा लेना था। वेयर लगाते ही where use marble tile, marble tile in it हो जाता है। इस तरीके से इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पर है Manisha taught English, she was a good teacher, तो आपको सी को हटा के हूँ लगा देना है, सी हट जाएगा यहाँ से और हूँ लग जाएगा। इस तरीके से इसका आंसर होता है। इसमें आपको पूछा था combine sentence Lance wrote a letter to good, तो आपको क्या इसमें इन्फिनिटी बनाना और इसमें to he to help him लग जाएगा और ही वांटेड गुड ये हट जाएगा यहाँ से, तो बन जाएगा Lance wrote a letter to him to help him. इस तरीके से इन्फिनिटी बन जाएगा ये। फिर नेक्स्ट इसमें पूछा गया था उषा वर्केड वेरी हार्ड, तो Usha work very hard she stand first in class, तो इसमें कंपाउंड्स बनाना है। कंपाउंड्स में हो जाएगा यहाँ पर कि Usha work hard so she stood first in class, तो सो लग जाएगा इसके पीछे और वेरी हट जाएगा। इस तरीके से इसका आंसर होगा। आठवां में पूछा था यहाँ पर द जेनिन, द जेनिन इसमें आपके लग जाएगा कैरिड अप लग जाएगा, कैरिड अप यहाँ पर भरना है, कैरिड अप इसका राइट आंसर होगा, तो कैरिड अप जिसने भी भरा है उसका राइट आंसर है। और सेकेंड है इसमें आपके आ जाएगा गेट अलोन, गेट अलोन इसका राइट आंसर हो जाएगा, गेट अलोन इसमें भरना था, इस तरीके से इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड का गेट अलोन। इसमें आपके अर्पित एंड अर्चना, यानी कि एंड आ जाएगा बीच में, सो नहीं आएगा, अर्पित एंड अर्चना, तो इसमें एंड आ जाएगा। और इसमें आपके आ जाएगा इफ, इसमें इफ आ जाएगा, इफ भरना इसमें, इसमें ऊपर वाले में आ जाएगा एंड और नीचे वाले में इफ आ जाएगा। उसके बाद सेक्शन डी में आपको एक पैसेज पूछा गया है, पैसेज में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस, इसके आंसर बताने हैं। इसमें जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, इस पहले क्वेश्चन का राइट, राइट आंसर आपके टेरर हो जाएगा, टेरर यानी सी जिसने भी भरा है ये राइट आंसर है। फिर दूसरा है इसका आपके बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, फाइव इसका राइट आंसर हो जाएगा, फाइव बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, दूसरे का बी राइट आंसर है। है इसमें आपके बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा पुली, तीसरे का पुली यानी बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, तीसरे क्वेश्चन का बी पुली राइट आंसर है इसका। फिर यहाँ पे चौथा है, यहाँ पर आपके आ जाएगा थ्री मंथ्स आ जाएगा, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट पांचवा है, यहाँ पर ए फाइनल पार्ट ए सम टाइम हो जाएगा, यानी कि एंड, एंड के लिए प्रयोग हो रहा है, यहाँ पर आपके a final part of some time हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। लास्ट इसमें अपोजिट बताना, बताना था, एक्सेल का आपके इनहेल हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर किताब के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो यहाँ पर किताब के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यहाँ पर द राब से द लास्ट लेसन से क्वेश्चंस आया है, गोइंग पैलेस से आया है, और एक स्टेंजा पूछा गया था, स्टेंजा भी आए थे दो। तो ये सब मदर ऑफ सिक्सटी सिक्स से मैंने क्वेश्चंस बोला था, ये, ये भी आ गया पोइम का। फिर आप पर आपको मदर सिक्सटी सिक्स और आंटी यूनिस टाइगर से भी क्वेश्चंस आया था, द टाइगर किंग से क्वेश्चंस आया यहाँ पर, द थर्ड लेवल और द एनिमी से भी क्वेश्चंस आया। फिर लास्ट अठारहवें काम देखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आपके हो जाएगा क्वेश्चन पूछा गया था, तो यहाँ पर आपके डी ऑप्शन राइट आंसर होगा द एस्ट्रोलॉजर। फिर दूसरे का आपके जो प्लानेट के बारे में पूछ रहा है तो अंटार्कटिका, यहाँ पर बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर तीसरा यहाँ पर पूछा है कि यूमी वाज, यूमी वाज का तो इसका आपके सदाओ सदाओस फ्रेंड हो जाएगा, यहाँ पर ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। फिर आपके मिस्टर लैम्ब, लैम्ब यानी कि लंगड़ा था तो लंगड़ा का आपके ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, लम लैम आपके ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पांचवें में आपको थर्ड बनना था, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा पांचवें का। फिर छठा है यहाँ पर आपके ऑल ऑल द देयर, इसका डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से ये आपका पूरा पेपर था, ट्वेल्थ क्लास का इंग्लिश कंपलसरी का पेपर था, जिसका हमने संपूर्ण हल बता दिया है। इसका जो पैसेज का वगैरह हल है वो मैं अपने Telegram चैनल पर अवेलेबल करवा दूंगा, पीडीएफ में सारा डिटेल भर के। तो वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, आप हमें कमेंट करके बताएं। और भी हम आपके लिए ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के प्रश्न पत्र लेकर आते रहेंगे। हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आज की इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।